जे हिंद फिजर फिटर फिटर आफसरी का स्वागत है इस वीडियो में आज एक बाद फिर समय बात करने जा रहे हैं M. Power India Limited Company के बारे में यह इसा है जिसके बारे में समय से बात करते रहे हैं काफी जरूरी हो जाता है जैसे की नाम में लगा हुए पाउर कंपणी काफी पाउरफुल है नाम से ही आप समझ सकते हैं जैसे नाम वैसा काम वजह यह है कमबनी के stock price में लगतार कोई दीनों से तीजी जो देखने को मिल रही है ले पिछले कई तिनों से प्रास लगता है रोकेट बनावा प्राइस तिरी डरकर करके ऊह पर ही बहुत जल्द आपको 500 क्रोन के पार्ट जाती हुए दिखने वाला हो रहे एक बार कमणी का मार्केट के 500 क्रोन को पार कर गया उसके बाद यह स्टॉक पिरिये स्टॉक के से रिकल कर थोड़ा स्मॉल कर शिप्ट होगा उसके बाद इसमें इंवेश्टमेंट और करेंगे जो बड़े-बड़े इंवेश्टर्स हैं और जैसे जैसे कमणी में इंवेश्टमेंट नया इंवेश्टमेंट आएगा शेयर प्राइस लंबी ओध में भी ऐसे ही आपको उपर की तरफ जाती हुए दिखेगा यहाँ पर देखेंगे जब आप बीस इंडिया वेफसाइट पर यहाँ पर सपेस देखेगके पिछले कई दिनों से लगतायर अपर सर्केंट में चल रहा है कहीं पर भी आपको लोवर सर्केट टाच होते हुए नहीं दीखेगा जहां भी देखेंगे आप यहां पे सब्से कमान की बात है कि रोज तो एक नया बावन वी कहा है इस्वें का काम है मैं आपको discussion करके बताऊंगा और जिस तरह से कंपनी के fundamental है एक चीज मुझे यहाँ पे काफी कह सकते हैं कि निरासा जनक लगी कॉर्प्रेटेक्स जबाएंगे तो देखेंगे कंपनी ने जो लाश्ट टाम डिविडेंट दिया था वो 2010 में दिया था 2010 के बाद कंपनी में कोई भी नया कॉर्प्रेटेक्स होती वे नहीं दिखा है जबकि कंपनी इतना कमा रही है कंपनी के जैसे स्टेयर प्रेस लगता है रोकेट बने हुए प्राइस उपर जा रहा है स्टेयर प्राइस बढ़ रहा है इस कंपनी का fundamental मजबूत हो लेकिन खैर एंप आपको डिविटेंड या बोनस नहीं दे दे तो चिंता करने के बात नहीं कमपनी का शेयर प्राइस बढ़ते रहे है और हमारे जो इनवेस्टमेंट है इसके साथ बढ़ते रहे है कमपनी जो काम करती है आई टी सेक्टर से बिलॉंग करती है और आई टी और कम कम है यह अलग बात है लेकिन या बात भी बद्धाने कमपनी का बढ़ते है लगवाग बढ़ते हैं जिस वाज से जो कम्पनी का ऑप्रेटिंग या भी आपको पहले जहां 25 लग था पर 202 लाग से बढ़ रहे तीन को नोचतिस लाग हो गया और जब मैं नेट प्रॉ जब नेट प्रोफिट देखेंगे तो यह भी जिसे 65 लाग से बढ़कर तीन करोण 36 लाग हो गया है तो कह सकते हैं लगवाग तीन गुलना से भी ज्यादा कमणी का नेट प्रोफिट हुआ है और कहीं न कहीं यही असर है जब कमणी के पास कमणी का सेल्स बढ़एगा और यह कमनी के पास 177 करोण लका स पास हो गया है तो जब च यह करजा ही प्रोफिछा ही नहीं तो उसे मजबूती के संक्यत होते हैं कमनी के सेल्स में तीजी अभी आखको इस Php k समझते कि अभी आपको करना क्या है तो देखिए एक साल के चांट पर देखें कि कभी का से लगता है रोकेट बना हुए कहीं पर भी इस तरह के के आपको थोड़ा सा रिटर्स्मेंट होते वे नहीं दीखा है और नौमबर दिसमर्ग बात तो जाहिट सी बात है जहां अभी त प्रइस जहां तक जा रहा है इसको जाने दीजिए और जहां तक जाख रिटर्स्मेंट करने नीचे आएगा जैसे यहां पर थोड़ा से रिट्रिय वेन नीचे यहां था था तो जो लोग उनोंने यहां पर इंट्रिव बनाया हुगा उँसे तरी की देखने को अशी कमाई यदि overall एंप बावर नडेल मेंटेट को हम दो समझें आसान भासा में तो यही है कि कंपनी के काम काम काफी बढ़ी है कंपनी के फंडमेंटल काफी बढ़ी है जहेड से बाते लंबी ओधी में इसमें और भी तीजी बने के चांसेज रहेंगे हमेशा इसमें इसमें आती में तब तक देने बात शुक्रिया